ठीक है, हम आमोस की किताब निकालेंगे, आमोस की किताब निकालेंगे सीधा हम उसका तीन अध्याय। बहुत आज परमेश्वर का अभिषेक है आज के वचन के ऊपर। जो वचन के ऊपर होता है मैं ज़्यादातर आपको बताता हूँ। आज के वचन के ऊपर परमेश्वर की का अभिषेक है। लिखा तो अपने दासों के ऊपर प्रगट किए बिना वो काम नहीं करता। वो अपनी इच्छा को अपने दासों के ऊपर प्रगट करता है और अपने लोगों को इच्छा देता है। हालेलुया। इसी इच्छा को हम अगर लिखे, वो अपने दासों के ऊपर अपनी इच्छा को प्रगट करता है। हालेलुया। और हम देखें कि क्या लिखा है आमोस की किताब तीन अध्याय, उसकी अगर हम छह आयत से पढ़ें, क्या किसी नगर में नरसिंगा फूंकने पर लोग ना थरथराएंगे? क्या यहोवा के बिना भेजे किसी नगर में कोई विपत्ति पड़ेगी? क्या यहोवा के बिना भेजे किसी नगर में विपत्ति पड़ेगी? कई वक्त जब पाप दुनिया में बढ़ जाता है, परमेश्वर विपत्तियों को भेजता है। हालेलुया। कहता है क्या यहोवा के बिना भेजे कोई नगर में विपत्ति पड़ेगी? कहता है ऐसा नहीं हो सकता किसी नगर में विपत्ति पड़े और यहोवा उसके विपत्ति के बारे में लोगों को बताए ना, लोगों को चौकस ना करे, लोगों को अलर्ट ना करे। हालेलुया। कभी कोई विपत्ति, कभी कोरोना वायरस, कभी टिड्डियों का हमला, कभी कोई कैसी बात, कभी आग, कभी भूकंप, कभी भूचाल, कभी लड़ाइयां देश की। क्या यहोवा के बिना भेजे कोई नगर में विपत्ति पड़ेगी? इस प्रकार से प्रभु यहोवा अपने दास भविष्यवक्ताओं पर अपना मर्म बिना प्रगट किए कुछ ना करेगा। परमेश्वर कहता है अपना मर्म बिना प्रगट किए मैं कुछ ना करूंगा। परमेश्वर अपने दासों के ऊपर प्रगट करता है और कलीसिया में अपनी योजना को प्रगट करता है। बिना उसके भेजे कोई विपत्ति ना पड़ेगी। जो परमेश्वर चाहता है वो अपने दासों के द्वारा कलीसिया में करता है। और आज इस और चर्च के बिलीवर्स के लिए, जो इस मिनिस्ट्री के फॉलोअर्स हैं, उनके लिए परमेश्वर क्या संदेश देना चाहता है, वेरी इंपॉर्टेंट। हालेलुया। मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता हूं जब भी मैं आपसे वचन शेयर करता हूं, जब मैं बाइबल खोलता हूं, प्रभु कोई ना कोई वचन आपके लिए मुझे देता है जो मैं तैयार करके नहीं आता हूं, जो इंस्टेंट परमेश्वर उस आराधना करते वक्त मेरे ऊपर, मेरे मन में प्रगट करता है। तो परमेश्वर का धन्यवाद। बिना प्रगट किए कुछ भी ना करेगा। सिंह गरजा कौन ना डरेगा। परमेश्वर यहोवा बोला कौन भविष्यवाणी ना करेगा। हालेलुया। परमेश्वर क्या बिना प्रगट किए आपके बीच में कुछ नहीं करेगा। परमेश्वर JUNE महीने में क्या चाहता है अपनी कलीसिया में, अपने लोगों के बीच में। हालेलुया।
परमेश्वर JUNE महीने में क्या चाहता है अपने लोगों में, अपनी कलीसिया के बीच में, और आज प्रभु हमारे बीच में प्रकट कर रहा है। JUNE महीने में परमेश्वर हम क्या शुरू करेंगे, JUNE महीने में हम क्या करेंगे, हमारा फोकस, हमारा ध्यान किस बात की ओर रहेगा? मई में आपका ध्यान किसकी ओर परमेश्वर ने किया, बताओ, मनन करो थोड़ा सा। मई में कौन सा वचन चला, कौन सी सीरीज चली, परमेश्वर ने आपका ध्यान किस बातों की ओर प्रकट किया और परमेश्वर क्या चाहता था? मई में क्या क्या चीज चल रही थी जब आपको ज्यादा गहराई से जब वो समझ आई, कोरोना वायरस आपको पता चला। अप्रैल में और मई में परमेश्वर ने क्या प्रकट किया? अगर हम देखें, परमेश्वर ने इन विपत्तियों के बीच में अपना लोगों का ध्यान प्रार्थना की ओर खींचा। जो जातियां तुझ पर तुझसे प्रार्थना नहीं करती उन्हीं पर अपनी जलजलाहट उंडेल। प्रभु कहते मैं विपत्तियां उंडेलूंगा, पर किसके ऊपर? जो मुझसे दूर हैं, जो पाप में हैं, जो जातियां मुझसे प्रार्थना नहीं करती, तां जो वो मन फिरे और मेरी ओर फिरे। हालेलुया, वो मेरी ओर फिरे। और परमेश्वर ने आपको क्या सिखाया? सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसके सुन के आप बहुत आशीष हुई, परमेश्वर की उपस्थिति के साथ अनुभव करना, उसके साथ सह, सहभागिता करनी, एक होना। फिर परमेश्वर ने कहा अब तुझे अभिषेक चाहिए, इन दुनिया में उपस्थिति में तुम आ चुके हो, अब तुम्हें मेरी सामर्थ को प्रकट करना होगा, दुनिया में दिखाना होगा कि मैं ही परमेश्वर यहोवा हूं। फिर आपका ध्यान अभिषेक की ओर गया। और अब क्या सा टाइम आ चुका है JUNE महीने में, आज मैं आपको शुरू करूंगा और कल से हम शुरू करेंगे इस काम को अपने जीवनों में। हालेलुया। कौन सा काम? परमेश्वर की हम JUNE महीने में हम क्या करेंगे? परमेश्वर की आराधना करेंगे, परमेश्वर के वचन के द्वारा प्रार्थना और आराधना। और इस महीने में आप केवल सीखेंगे नहीं, आप प्रार्थना वचन के बीच में से प्रार्थना करेंगे और आराधना करेंगे, और आप सीखेंगे वचन के बीच में से कैसे प्रार्थना करनी है और कैसे आराधना करनी है। और JUNE महीने में हम आराधना करेंगे परमेश्वर की। और सीरीज किसके विषय में चलेगी? यही वचन के द्वारा प्रार्थना और आराधना करना। हालेलुया। आराधना का महत्व हमारे जीवन में, आराधना कैसे करनी है, आराधना कैसी होनी चाहिए, आराधना में कौन सी रुकावटें हैं, रुकावटों को कैसे दूर करना है, किस रीति से आराधना करनी, कैसी आराधना नहीं करनी, आराधना में टॉपिक सभी हम इस विषय में बात करेंगे। हालेलुया। और एक सच्चा आराधक ही परमेश्वर का दोस्त बन सकता है। हालेलुया। क्या आप दोस्त बनना चाहते हैं परमेश्वर के, उसे अपना दोस्त बनाना चाहते हैं? तो एक सच्चा आराधक ही परमेश्वर का दोस्त बन सकता है। आज जब मैं पढ़ रहा था कि परमेश्वर का दोस्त, दोस्त जो बाइबल में प्रभु के दोस्त बने, उनके साथ प्रभु का रिश्ता कैसा था। हालेलुया। कैसे उनसे बात करता था, कैसे प्रकट करता था। आप भी जब सुनोगे आप हैरान हो जाएंगे और आप, आपकी भी इच्छा जाग जाएगी आपके अंदर कि नहीं, मुझे केवल एक बिलीवर नहीं बनना, मुझे केवल एक चेला ही नहीं बनना, मुझे परमेश्वर का दोस्त बनना है। मतलब आप उससे ऐसे बातें करेंगे जिस तरह एक दोस्त से बातें करते हैं, डर के नहीं, आप मतलब एक ऐसे दोस्त से, दोस्त से आप सब कुछ शेयर करते हैं, ऐसा उसका रिश्ता हो जाएगा परमेश्वर का। कई बार आप किससे बात करते हैं ना, पास्टर जी आप बुरा नहीं, भाई आप बुरा तो नहीं मानोगे, मैं एक बात कहूं, आपने एक बात कह दी, फिर आपने एक बात की, आप बुरा तो नहीं मानेंगे, एक बार और, ए-, एक चीज ये बोलनी थी, फिर भी उसने गुस्सा नहीं माना। तीसरी बात, आप बुरा तो नहीं मानोगे, मैं तेरी एक कमी है, मैं उसके बारे में बताना चाहता हूं। आपकी कोई कमी के बारे में बोले आपको गुस्सा आ जाएगा, आपकी पति, आपका पत्नी, आपके बच्चे, जब माता पिता बच्चे को, आप फिर भी गुस्सा नहीं, हाँ हाँ बोल बोल। ऐसा दोस्त का रिश्ता हो जाएगा, परमेश्वर आपसे बात करेगा और आप उससे बात करेंगे, और गुस्से का शब्द ही नहीं होगा, डर का शब्द ही नहीं होगा, खुल के बात करेंगे। कई बार आप किसी की कमी बताने के विषय में डरते हैं, किसी के डांटने के विषय में डरते हैं, किसी के अपने मन की बात बताने से डरते हैं, अपना दिल खोलने से डरते हैं, पर आप दोस्त से सब बातें शेयर करते हैं, खुल के शेयर करते हैं। और आज प्रभु ने मुझे ये सीरीज दी है JUNE महीने के लिए, कल से, कि आप परमेश्वर के साथ हम दोस्त बने। हमें क्या करना होगा कि हम परमेश्वर के दोस्त बने? कुछ भी हो, प्रभु कहता है कोई भी हमले हो, कोरोना वायरस का हमला हो, टिड्डियों का हमला हो, तेरे ऊपर ना जे छू पाएगा अगर तू मेरा दोस्त है। हालेलुया। तू प्रेयर में है तो तेरे लिए जे नहीं है। तो इन हमलों में आपने कैसे जीना, आपको यह भी उत्तर मिलेगा। आप परमेश्वर की आराधना कर रहे हैं तो आपको यारा सोचने की नहीं, प्रभु खुद आपके ऊपर ऐसी बातें बताएगा। अगर कोई भी हमला हो, कोरोना वायरस आए, टिड्डियों का हमला हो और कुछ भी होए, तो आपको कैसे रहना है। तो आपके लिए निराशा की बात नहीं अगर आप सच्चे आराधक हैं फिर। हालेलुया। तो प्रभु ने अब प्रकट किया है। तो अब, अब इसी की अगर आमोस की तीन की तीन पढ़ लें तो यहां पर क्या लिखा है, यदि दो मनुष्य परस्पर सहमत ना हो तो क्या वह एक संग चल सकेंगे? यदि दो मनुष्य आपस में सहमत ना हो तो क्या एक संग वो चल सकेंगे? हालेलुया। मतलब यहां पर परमेश्वर आपको एक दोस्त बनाना चाहता है और आपको अपने साथ सहमत करना चाहता है। यदि आप परमेश्वर के साथ दो मनुष्य, जहां पर दो मनुष्य केवल बंदों की बात नहीं की, परमेश्वर और प्रॉफिट के बीच के रिश्ते की भी बात की गई है। दो मनुष्य आप पति पत्नी के बीच के रिश्ते की भी बात समझ सकते हैं, एक दास और उसके स्पिरिचुअल सन की भी बात कर सकते हैं। यहां भी आप एक आत्मिक रिश्ते को देखें, वहां पर परमेश्वर ने इसकी बात की है। हालेलुया। जहां पर परमेश्वर और प्रॉफिट के रिश्ते के बीच में बात भी हो रही है। एक प्रॉफिट और परमेश्वर आपस में सहमत ना हो, क्या वो एक संग चल सकते हैं? क्योंकि फिर परमेश्वर ने कहा प्रॉफिट के ऊपर बिना प्रगट किए मैं कुछ नहीं करूंगा।
तो यहाँ पर यदि दो मनुष्य परस्पर सहमत ना हो तो क्या वो एक संग चल सकेंगे? आपको परमेश्वर के साथ सहमति देनी है। अगर आप परमेश्वर के साथ सहमत नहीं है तो आप उसके संग नहीं चल सकते। आपको सहमत होना है परमेश्वर के साथ। मैं धीरे धीरे आज वचन बताऊँगा। जैसे परमेश्वर चाहता है आपने उसमें सहमति देनी है परमेश्वर को, तो ही आप परमेश्वर के संग चल सकते हैं, तो ही आप परमेश्वर के दोस्त बन सकते हैं। हालेलुया। आपको सहमति देनी होगी परमेश्वर के साथ। एक होना होगा परमेश्वर की सोच के साथ आपकी सोच को। लेकिन परमेश्वर की सोच और तुम्हारी सोच में जमीन आसमान का अंतर है। पर अगर आप प्रभु के दोस्त बन जाए तो आपकी सोच परमेश्वर की सोच हो जाएगी, क्योंकि दोस्त के साथ आप हर बात को शेयर करते हैं। हालेलुया। कई दासों को कहा, मैं तेरे से ये बात नहीं छिपा सकता क्योंकि तू मेरा दोस्त है। हालेलुया। मैं तुझसे ये बात नहीं छिपा सकता क्योंकि तू मेरा दोस्त है। तो इसीलिए आपकी सोच परमेश्वर की सोच और आपकी सोच हो जाए तो देखिए परमेश्वर की सोच के आपको पता है कितनी अद्भुत है। जहाँ पर आपकी सोच खत्म होती है वहाँ पर उसकी सोच शुरू होती है। तो अगर आप परमेश्वर के साथ इस एक मन हो जाएँ, यदि दो मनुष्य सहमत हो जाएँ, आपस से आप परमेश्वर के साथ सहमति दिखाएँ, तो परमेश्वर की सोच आपकी सोच हो जाएगी और आप उसके दोस्त बन जाएँगे। हालेलुया। तो दो मनुष्य अगर आपस सहमत ना हो कैसे संग चलेंगे? पति पत्नी आपस में सहमत ना हो, उनकी सोच नहीं मिलती, उनकी थिंक नहीं मिलती, उनके विचार नहीं मिलते, तो कैसे वो एक संग चल सकते हैं? हालेलुया। तो कैसे वो एक संग चल सकते हैं? इसलिए आपको एक संग चलने के लिए आपको परमेश्वर के साथ सहमति दिखानी है। हालेलुया।